ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दोस्तों, स्वागत है आपका Adarsh Dharam सनातन धर्म यूट्यूब चैनल की अनसुनी कहानी प्रसंगों में। आज का विषय है सामूहिक कीर्तन करने वाले लोगों के सामने कैसे भगवान प्रत्यक्ष प्रकट हुए और इस सच्ची कहानी के माध्यम से श्री भगवत नाम संकीर्तन की अद्भुत महिमा प्रकट की गई है। कथा शुरू करने के पूर्व जिन सज्जनों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी कर लीजिए, जिससे कि आप सबकी उपस्थिति से मुझे और अच्छा करने का प्रोत्साहन मिले। जो लोग इन प्रसंगों को विस्तार से पढ़ने में रुचि रखते हैं तो कृपया हमारी वेबसाइट www.samajikgyan.com के Adarsh Dharam पेज पर विजिट करके पढ़ सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और अपने सनातन धर्म के प्रचार में सहयोग कर सकते हैं। तो कथा शुरू करते हैं। एक बार अर्जुन के पूछने पर श्री भरद्वाज ऋषि ने एक बड़ी सुंदर कथा कही थी, जो आज मैं आप सबके बीच इस वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत कर रहा हूं और आशा करता हूं कि आप सभी भक्तों को ये प्रसंग सुनकर या वेबसाइट पे पढ़कर तर्कपूर्ण, भावपूर्ण आनंद की अनुभूति अवश्य होगी। तो भरद्वाज जी ने कथा शुरू की। है है वंश में श्रुत नामक एक राजा हुए हैं। उनके पुत्र राजकुमार शंख हुए थे, जो समस्त गुणों के निधि और सब शस्त्रों शास्त्रों में कुशल थे। कमल नयन भगवान विष्णु में उनकी अपार श्रद्धा थी। वो राजा बनने के बाद भी भगवान विष्णु की निश्चल अनन्य भक्ति भगवान के ध्यान करते हुए नाना प्रकार के व्रत, दान और पुण्य किया करते थे। वो भक्त वत्सल केशव में मन लगाकर प्रतिदिन गोविंद का स्मरण करके अविनाशी अच्युत का जप करते थे। कमल नयन विष्णु का पूजन, सारंग धनुषधारी श्री हरि का संकीर्तन किया करते थे। पवित्र भगवत कथाओं को सदैव सुना करते थे। ये सब कुछ करने के बाद भी राजा शंख को जब भगवान श्री हरि के प्रत्यक्ष दर्शन नहीं हो पाए, जिससे उनका मन बहुत व्याकुल हो गया, बहुत चिंतित हुए और एक दिन श्री भगवान के विग्रह स्वरूप भगवान शालिक राम के समक्ष बोले कि हे जनार्दन, आपके दर्शन के बिना मेरा जीवन व्यर्थ है। अतः आज मैं ये प्रतिज्ञा करता हूं कि आज मैं अपने पुत्र को राजा बनाकर अपने इस पंच तत्व रूपी शरीर को नष्ट कर दूंगा। और ऐसा कहकर भगवान के दर्शन के मोह में राजा शंख फूट फूट कर रोने लगे। तभी वहां उपस्थित जन समुदाय के समक्ष सबके सुनते हुए एक आकाशवाणी होती है और भगवान बोले कि हे राजन, तुम शोक मत करो, तुम तो बचपन से सिर्फ मेरे भक्त हो, मैं तुम्हारा त्याग कैसे कर सकता हूं। हे राजन, आप वेंकटाचल नामक पर्वत जो तीनों लोकों में प्रसिद्ध है, वहां का निवास मुझे वैकुंठ से भी अधिक प्रिय है। आप पुत्र को राज्य देकर उस श्रेष्ठ पर्वत पर भक्ति पूर्वक तपस्या भजन कीर्तन कीजिए और उसी पर्वत पर वहीं महर्षि अगस्त्य भी वहां तपस्या करेंगे और वहीं आप लोगों को मेरा प्रत्यक्ष दर्शन होगा। भगवान की इस आकाशवाणी को सुनकर राजा ने प्रसन्नता पूर्वक अपने पुत्र को राजा बनाकर परिवार राज्य समाज से विरक्ति लेकर भगवान विष्णु के दर्शन की आकांक्षा से नारायणगिरी वेंकटाचल को प्रस्थान किया और वहां स्वामी पुष्कारिणी नदी के किनारे कुटी बनाकर जगदीश जनार्दन को प्रतिदिन जप और तप करने लगे। उधर सैकड़ों मुनियों ऋषियों से घिरे हुए महर्षि अगस्त्य ने आदि पर्वत पर बहुत समय तक भगवान की आराधना की, परंतु भगवान के साक्षात दर्शन नहीं हुए। तो वो चिंता मग्न हो गए कि मुझसे क्या अपराध हो गया जो भगवान इतने प्रयत्न के बाद भी दर्शन नहीं दे रहे। अगस्त्य जी वही महर्षि हैं जो सारे समुद्र का जल पीकर सुखा चुके हैं। उनके स्वभाव और अनिष्ट की चिंता के कारण देवगुरु बृहस्पति और दानव गुरु शुक्राचार्य दक्षिण प्रदेश आज का तमिलनाडु के राजा उपरिचर और वसुगण ये सब महानुभाव अगस्त्य जी के पास आए और बोले कि हे मुनि श्रेष्ठ, ब्रह्माजी ने हमें आज्ञा दी है कि आपको सूचित कर दें कि दक्षिण दिशा में वेंकटाचल नामक पर्वत है, वहीं पर जगदीश्वर आपको और राजा शंख को एक साथ दर्शन देंगे। अतः चिंतित और क्रोधित मत हो और उसी पवित्र पर्वत पर प्रस्थान कीजिए। वहीं पर आप दोनों के साथ अन्य ऋषियों, देवताओं आदि जो भी वहां आपके आसपास उपस्थित होगा, सभी को दर्शन लाभ मिलेगा।
ये सुनकर अगस्त्य जी ने शोक त्याग कर शीघ्र ही सबके साथ वहां पहुंच गए और वहीं स्वामी पुष्करिणी और नदी के किनारे कुटी में राजा शंख को देखा, जिन्होंने अपने मन क्रम वाणी से समस्त कर्म भगवान को समर्पित करके वहां विराजमान थे। ऋषियों को आया देख करके राजा ने उनका यथावत सत्कार किया। अब सभी लोगों ने एक दूसरे का यथा योग्य अभिवादन करके फिर एक साथ बैठकर राजा शंख का अनुसरण करते हुए भगवान के नामों का कीर्तन करना शुरू कर दिया और कीर्तन में सारे लोग खो गए। उनको पता ही नहीं चला कि कब 3 दिन बीत गए और अब सभी लोग एक धुन से भगवान का कीर्तन, भजन, नृत्य, ताली बजाकर भगवान में भक्ति के साथ एक धुन में गाते चले जा रहे थे, गाते चले जा रहे थे। गोविंद गोविंद हरे हरे Govind_Govind
गोविंद हरे मुरारे, गोविंद गोविंद
Krishna Krishna
कृष्ण, Govind Govind
राथांगपाणे गोविंद
गोविंद माधव कृष्ण।
कृष्ण कृष्ण। ऐसे वीडियो ज्यादा बड़ा न हो इसलिए हमने ये कीर्तन अलग से कीर्तन बना करके एक दूसरा वीडियो डाला है। जो सज्जन कीर्तन करने सुनने में रुचि रखते हैं तो उस वीडियो पे जाएं, क्योंकि कहानी बहुत लंबी ना हो इसलिए इस वीडियो के दो पार्ट कर दिए हैं। एक तरफ कीर्तन है और दूसरी तरफ स्टोरी। तो आगे चलते हैं। जब इस तरह से कीर्तन में सारे लोग मस्त होकर के 3 दिन से लगातार भगवान का कीर्तन करे जा रहे थे, करे जा रहे थे, नाच रहे थे, गा रहे थे, एक धुन में ताली बजा रहे थे, सारे मस्त थे। भगवान की याद में उनको ये पता ही नहीं चला कि कब 3 दिन बीत गए। तीसरे दिन रात में उन सभी को हल्की हल्की नींद आ रही थी। राजा शंख और महर्षि अगस्त्य सहित सभी लोगों को सुबह अर्ध निद्रा में स्वप्न, सुंदर स्वप्न दिखा, जिसमें भगवान विष्णु हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म से सुशोभित प्रसन्न मुख से वर देने के लिए खड़े हैं। भगवान की ये झांकी देखकर सभी प्रसन्नचित हो गए और जाग कर कुटी से निकलकर सबने स्वामी पुष्करिणी नदी में स्नान किया और फिर भगवान की उत्तम स्तोत्र द्वारा स्तुति की।
और महर्षि अगस्त्य और राजा शंख भगवान के अष्टाक्षर मंत्र ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय करने लगे।
ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय।
उसी समय उन महात्माओं के आगे एक महान अद्भुत तेज प्रकट हुआ। उस तेज को कोटि कोटि सूर्य चंद्र और अग्नियों के तेज सा तेज पुंज वो प्रतीत हो रहा था। उस तेज का दर्शन करके सबको बड़ा आश्चर्य हुआ। फिर उन्होंने उस तेज पुंज के भीतर परमानंद विग्रह दिव्य रूपधारी भगवान श्री नारायण का चिंतन किया। भगवान को अपने सामने देखकर सभी भक्तों के आनंद की सीमा नहीं रही। सबने बार बार भगवान के चरणों में सिर झुकाए। श्री भगवान पीताम्बर रत्नमय आभूषणों से विभूषित थे। उनके हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्य शोभायमान थे। भगवान ने अभीष्ट वरदान से ब्रह्मा आदि देवताओं को संतुष्ट किया। फिर मुनि श्रेष्ठ अगस्त्य की तरफ मुखातिब होकर के बोले, मुनींद्र, तुमने मेरे लिए कठोर व्रतों का अनुष्ठान करके बहुत क्लेश उठाया है, अतः मैं तुम्हें अभीष्ट वरदान दूंगा, मांगो। अगस्त्य जी के सारे शरीर के रोम रोम से सिर्फ नारायण भक्ति दिख रही थी। पूरा शरीर रोमांचित था। प्रभु को प्रणाम करके जैसे तैसे बोले कि हे जनार्दन, आपकी कृपा मुझ पर हमेशा बनी रहे और मुझे क्या चाहिए। लोक कल्याण की भावना से ओत प्रोत महर्षि अगस्त्य ने प्रभु से वरदान मांगा कि हे प्रभु, आप अगर मुझ पर प्रसन्न हैं तो यहीं इसी पर्वत पर विग्रह रूप में यहीं वेंकट पर्वत पर विराजमान हो जाओ, क्योंकि जो नर नारी इस स्वर्ण मुखरी नदी में स्नान करके इस वेंकटाचल पर विराजमान आपका दर्शन करें, वो भोग और मोक्ष के भागी हों। भगवान ने मुस्कुरा करके एम वस्तु कहा और कहा कि मुनींद्र, आप हमेशा लोक कल्याण का ही काम करते रहते हैं और इसीलिए आप मुझे सबसे ज्यादा प्रिय हैं। फिर भगवान शंख राजा शंख की तरफ देखकर बोले कि हे राजन, मैं आपकी भक्ति से बहुत संतुष्ट हूं, अपना मन वांछित वर मांगो। राजा शंख बोले, भगवान, आपके चरण कमलों की सेवा के अतिरिक्त मुझे कोई दूसरा वर नहीं चाहिए। भगवान बोले कि हे राजन, आप तो मेरे अनन्य सेवक हो और इसी सेवा का बदला चुकाने हेतु अभी आपको मोक्ष देता हूं। आप आवागमन चक्र से मुक्त हो जाओ।
फिर कलयुग के अंतिम चरण में आप आर्यावर्त के भारतवर्ष में मेरे एक अनन्य भक्त के रूप में देवदत्त शर्मा नाम से जन्म लोगे और कलयुग जिसमें धर्म का संपूर्ण विनाश हो चुका होगा, जिसमें धर्म की रक्षा के हेतु आप मेरा आवाहन करोगे और तब मैं स्वयं आपके पुत्र के रूप में कल्कि अवतार लूंगा और दुष्टों का संहार करके धर्म की पुनर्स्थापना करूंगा और पुत्र धर्म के अनुसार आपकी सेवा का कर्ज भी चुकाऊंगा, आपकी सेवा करूंगा। इसके बाद श्री भगवान ने ब्रह्मा आदि सभी देवताओं को, ऋषियों को विदा किया और अपनी शक्ति स्वरूप विग्रह रूप में वहीं स्थापित हो गए। भगवान वेंकटेश्वर की इस कथा का जो सच्चे मन से श्रवण करता है उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। अस्तु। प्रेम से बोलो श्री वेंकटेश्वर भगवान की जय। जय श्री कृष्ण।